हेलो फ्रेंड, मन्नु महरानी कीचन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं, तो आज मैं आपके साथ बिल्कुल डिफ्रेंट केक की रेसिपी लेकी आई हूँ, जो बहुती ज़्यादा टेस्टी लगती है, और बहुती इजिली बन जाती है, इसका टेस्ट बहुत यह हमें मेंगू और सूजी की जरूरत है तो चलिए मेंगू और सूजी से केग बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मैंने लिया है 2 टेवल स्पून ओयल ओयल हमें किसी फ्लेवर का नहीं लेना है जैसे मस्टर्ड ओयल तो चलिए, अब हम इसमें एड़ करेंगे सुगर, यह सुगर पाउडर मैंने घर पे ही तयार किया है, अच्छे से मिक्स करेंगे, साथ ही इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा दूद, इसे अच्छे से मिक्स करना है, हमें इसे जादा नहीं फेटना, अब हम इसके पर एक चंड़नी, हम इसमें अट करेंगे सूझी जिसे मैंने बारिक पीस लिया है, सूझी यह में बहुत जादा बारिक पीस ना है, क्योंकि हम मैदे का यूज नहीं कर रहे हैं, अच्छे से चाल लेंगे, सूझी हमारी चंड चुकी है, अच्छे से मिक्स करेंगे, अब हम एट करेंगे मैंगो का पर्फ जिसे मैंने ग्राइंड कर लिया था अच्छे से चला लेंगे अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढकन लगा के रेस्ट पर रख देंगे जिससे हमारी सूजी जो है अच्छे से फूल जाए तो 10 मिनट हो चुके है सूजी हमारी अच्छे से फूल चुकी है अब इसकी कंसेटेंसी थोड़ी थिक है मैं इसमें थोड़ा सा दूद और अट करूंगी अब इसकी कंसेटेंसी एकदम परफेक्ट बनी है अब हम इसमें एड करेंगे एक चमच बेकिंग पाउडर मिक्स करेंगे बेकिंग पाउडर एड करने से केक बहुत ज़़ा स्पउंजी बनता है तो बस अब हम इसे केक टिंट में ट्रांसपर करेंगे केक टिंट को पहले हम ग्रीस कर लेंगे ओयल से अब हम इसमें मैदे से रस्टिंग करेंगे आप बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं तो केक्टिन हमारा रेडी है अब हम कूकर को प्रिहीट कर लेते हैं तो आज मैं ये के कूकर में बना रही हूँ तो मैंने कूकर में नमक डाल के रख लिया है और एक स्टैंड लगा दिया है अब हम इसे प्रिहीट करने के लिए रख देंगे पांच मिनट के लिए हाई फ्लेम में रखना है ढख के तब तक हम अपने केक का बैटर केक टिन बर डालते हैं अच्छे से टैप कर लेंगे अब हम इसे डैकूरेट करेंगे मैं इसे बदाम से डैकूरेट कर रही हूं आप चाहे तो कोई भी ड्राइफूड ले सकते हैं या तूटी पूटी भी एड कर सकते हैं अब हम इसे डैकूरेट कर लिया है अब हम इसे कूकर में रखेंगे कूकर हमारा प्रिहीट हो चुका है अब हम इसके अंदर केक डालेंगे केक को मैंने अच्छे से रख लिया है अब मैं कुकर का डक्कन लगाके 40-45 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख दूंगी केक को इतना टाइम लगता है बेक होने के लिए तो 45 मिनट हो चुके है चलिए केक को चेक कर लेते हैं तो केक को मैं knife की health से चेक करूंगी तो knife हमारे एकदम clean है तो cake हमारा बहुत अच्छे से बेक हो चुका है 10-15 मिर्ड हम इसे cake को इसी मेरे बेंगे जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे निकालेंगे तो cake हमारे ठंडा हो चुका है तो चलिए आप हम इसे डिमोल कर लेते हैं उपर से टैप करेंगे तो देखिए केक कितना इजीली निकल जाता है अगर हमने इसमें ऑईल और ग्रीसिंग अच्छे से करी है तो केक बहुत ही इजीली निकल जाता है आप हम इसे पलट लेंगे वाउ तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया केक बनके रेडी हुआ है और बिलकुल डिफ्रेंट केक है तो आप देख सकते हैं मैंगो एड करने से कितना नैचुरल कलर आया है हमने इसमें कोई भी कलर एड नहीं किया है तो देखिए यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है आप इसे जरूर क्रियेट करके देखिए यह बिलकुल डिफ्रेंट केक है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा तो गाइस अगर आपको मेरी केक बनाने की रेसिपी पसंद आई तो जल्दी से मेरी वीडियो को like, share और subscribe कर दीजिए तो चलिए, मिलते हैं एक new recipe के साथ Till then, bye bye